हिंदुस्तान के भावी जिला दिकारियों को सुप्रभात हेलो फ्रेंड्स मैं आपका दोस्ट गनेश अंदरपाल स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने लर्निंग प्लेटफर्म M4 Mathematics के UPSC CSR section में तो आएए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास आज की क्लास में लोग देखने वाले हैं एवरेस से रिलेटेड प्रीवेस एर में पुशे गए क्वेशन तो इस क्वेशन हमसे कहा जा रहा है there are five boxes in a cargo hold the weight of first box is 200 kg and the weight of second box is 20% more than the weight of third box whose weight is 25% more than the first box weight the fourth box at 350 kg is 30% lighter than the fifth box the difference in the average weight of the four heaviest boxes and four lightest boxes option दिया गया है हमें 37.5 kg option number beam दिया गया है 75 kg option number seam दिया गया 112.5 kg option number beam दिया गया है ननाब दिज़ग क्वेशन हमसे कहा जा रहा है कि एक cargo hold है उसमें 5 boxes रखे गए है पहले box का जो weight है वो कितना दिया गया है 200 kg और जो second box है वो 20% more than है weight of third box मतलब तीसरे box के weight से 20% जादा है किसका second वाले box का वजन और हमसे ये बताया जा रहा है जिसका weight 25% more than the first boxes और जो तीसरा box है उसका weight कितना है पहले वाले weight से 25% जादा है इसके लावा हमें fourth box के भी से में बताया जाता है कि weight of fourth box is 350 kg जो 25 box से 30% हलका है लाइटर है तो हमसे कहा जा रहा है कि find the difference in the average weight of the four heavy boxes and four lightest boxes मतलब सबसे जादा वजन चार box के average का weight और सबसे कम या हलके चार box के average weight का difference बताना है तो ये कुशन solve करते हैं solve करके answer का सही बता लगाते है तो सबसे पहले बात करेंगे हम weight of first box तो first box का weight हमें दिया गया है 200 kg अगर हम बात करें थर्ड box की थर्ड box की भी से में सीरा सीथा बोला गया है कि वह 25% जादा है तो भाई हमने क्या किया ये 25% किना हो जाएगा 125 upon 100 और से multiply कर देंगे कितना आ जाएगा 250 kg तो अगर हम बात करें इसके calculation का तो ये देखिए कितना है 200 kg है 200 kg और 200 kg कहा हमें कितना निकाला है 25% तो 25% कितना हो जाएगा 25% निकालीजे 25% तो ये देखिए ये रोखेंसिल हो जाएगा तो मतलब 50 kg 25% आया है 200 कॉमल लेंगे 200 कॉमल लेंगे 1 प्लस 25 बटे 100 तो इसे सब सॉल करेंगे कितना हैगा 200 गुडे 100 का 100 बटे 100 तो इसे डारेक्ट कर देंगे कितना जाएगा 250 kg तो ये आपका डारेक्ट सॉल हुआ है 250 kg अब हमसे कहा गया था ये 3rd box से 20% जादा है तो देखें 3rd box का 20% जादा 120 बटे 100 कर तो इसे कितना आगे 300 kg बात किया थी 4th box के भी सेम कितना बोला गया था 300 50 kg बात किया गया था 5th box हमसे कोशन में कहा गया था कि 4th box है 5th box से 30% हलका है इसका मतलब कि weight of 5th box क्या हो जाएगा 350 x 100.17 कितना हो जाएगा ये आ जाएगा 500 kg अब हमसे कोशन में पूशा गया है उसकी बात करते हैं हमसे कहा गया है कि average of 1st 4 highest boxes तो सबसे चार सबसे ज़्यादा वजंदार जिसका weight ज़्यादा है ऐसे boxes कोशन से हैं तो देखिए 500 kg, 350 kg, 300 kg और 250 kg 300 का निकाल लेजी 300 का average निकाला कितना आ गया 350 kg ऐसे ही निकाल लेंगे average of 1st 4 highest boxes तो सबसे हलके अगर हम बात करें इसके बाद हम निकाल लेते है average of 4 lightest boxes तो lightest boxes भी बात करेंगे तो सबसे हलके box काम होंगे देखिए 200 kg, 250, 300, 350 तो यह हमारे सबसे lightest हो जाएं सबसे हलके box को जाएं इनका average कितना आ गया 250 हमसे क्या पूछा था सबसे version वाले के average और सबसे हलके वाले 4 boxes के average का difference तो इन दोनों का difference निकाल दे 350 में 275 जाएं 75 kg आएगा कितना आएगा 55 kg की option दिया गया है option number हमें B में दिया गया है इस तरीके से हमारा option number भी correct हो जाएगा अब बात यह आया कि यहां पी देखिए आपसे क्या पूला है सुर्ट चार highiest boxes और lightest boxes के average का difference पूछा है difference क्या होगा addition क्या होगा multiplication अब even odd की बात करते हैं कि पहले स्थान पे 200 के जीए क्या है odd place पे है 250 दूसरे स्थान पे किस प्लेस पे है even place पे है तो इस तरीके से भी question पूछा जा सकता था अबसे तो हर टाप यह question के लिए आप त्यार रही है I think आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा तो आज की class में बस इतना ही जैहिन सब्सक्षा